Jai Hind दोस्तों, मेरा YouTube चैनल defence93 में आप लोगों का स्वागत है। आज आप लोगों के लिए न्यू वैकेंसीज लेके आए हुए हैं जो ऑफलाइन मोड में है। ऑफलाइन मोड में आप लोगों को ऑल ओवर इंडिया लेवल के बच्चे कहीं भी किसी भी स्टेट से होंगे तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें क्या क्वालिफिकेशंस मांगेगा, कितना एज लिमिट होगा, इसमें मेल फीमेल दोनों भर सकते हैं या नहीं, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस होगा, कैसे हम इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे, किस जगह भेजेंगे, सारे डिटेल्स इस वीडियोस में आपको बताने वाले हैं। एक वीडियोस में संपूर्ण जानकारी आपको देखने को मिलेगा। तो यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाले सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। बच्चे, इसमें बहुत सारे पोस्टें हैं, करीबन 1500 से ज़्यादा पोस्ट इसमें देखने को मिला है, जो बहुत ही अच्छी वैकेंसीज है। ठीक है, group-C vacancy civilian post के लिए बहुत अच्छा Indian air force में है। अब मैं बात करूंगा कि इसमें कौन-कौन से बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, इसका एज कैटेगरी क्या होगा। तो एज कैटेगरी जो होगा बच्चा 18 से लेके 25 साल होगा, जो जनरल वालों के लिए होगा। ठीक है, ओबीसी वालों के लिए आप लोग को 3 साल छूट मिलेगा, एससी एसटी वालों के लिए 5 साल छूट मिलेगा। ठीक है, और जो हैंडीकैप्ड वाले बच्चे होंगे, जो हैंडीकैप्ड होंगे, इन लोगों को दस दस साल का छूट मिलेगा, मतलब 18 से 35 साल तक वो अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा कि कौन से कौन से पोस्ट हैं। तो इसमें एमटीएस है, स्टेनो ग्रेड 2 है, स्टेनो स्टोर कीपर है, कुक है, हाउस कीपिंग है, मेस स्टाफ है, हिंदी टाइपिस्ट है, लोअर डिवीजन क्लर्क है, बहुत सारे पोस्ट हैं इसमें देखने को मिलेगा। एलडीसी है, बहुत ऐसे जगह हैं जहाँ पे आप जैसे एक साथ आप बहुत सारे जगहों पे आप भर सकते हैं। बहुत सारे जो स्टेशन कमांडिंग, कमांडिंग स्टेशन है वहाँ पे हर जगह भेज सकते हैं। ठीक है, आप चाह रहे हैं एक आदमी आप 3 जगह भरने के लिए 3 जगह भेज सकते हैं अलग अलग पोस्टों के लिए। ठीक है, अब होना चाहिए कि एक ही पोस्ट के लिए, जैसे आप सपोज करिए कि मैं दिल्ली में करना चाह रहा हूँ, ठीक है, तो दिल्ली में अगर करना चाह रहा हूँ तो ये हमारा एड्रेस रहेगा, इसी एड्रेस पर आपको भेजना होगा। ठीक है, और ये कौन सा पोस्ट के लिए, तो ये सारी पोस्टों के लिए देखना पड़ेगा कि दिल्ली में कौन से कौन से पोस्ट हैं। तो स्टेनो ग्रेड 2 है, स्टोर कीपर है, कुक है, हाउस कीपिंग है, मेस स्टाफ है। यहाँ पे सिर्फ इतना ही पोस्ट आपको देखने को मिलेगा। तो जहाँ भी आप फॉर्म भरेंगे पहले देख लीजिएगा, जहाँ भी आप भेजेंगे वहाँ देख लीजिएगा कि क्या ये वैकेंसीज वहाँ पे अवेलेबल है या नहीं है, क्योंकि यहाँ पे देख रहा होगा कि कितनी कितनी पोस्टें क्या का खाली है। सारी चीज़ों के प्रति देख लीजिएगा अपना कैटेगरीज में, आपका कैटेगरीज में है या नहीं है। सारी डिटेल्स इस वीडियोज़ में देंगे आपको। पहले बता दें कि क्वालिफिकेशंस, क्वालिफिकेशंस आपका टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन चाहिए। ठीक है बच्चे, इसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट में कुछ किन्हों को मांगा हुआ है, तो यदि आप लोग पूरा डिटेल्स के साथ चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। और पीडीएफ के अनुसार आपका दे दिया गया कि कौन सा सर्टिफिकेट में कौन से क्वालिफिकेशन में क्या सर्टिफिकेट चाहिए। ठीक है बच्चा, कितना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट चाहिए। अब मैं बात करूंगा कि पहले बहुत लेट से खुल रहा है पीडीएफ, पीडीएफ बहुत ज़्यादा बड़ा पीडीएफ है तो बहुत लेट से खुल रहा है, तो कोशिश करेंगे कि सारी जानकारी आपको एक साथ में दे दें। देखिए यहाँ पे एक साथ एक साथ में आपको देना चाह रहे हैं।
यहाँ पे दिख रहा होगा एज कैटेगरी के बारे में हम जो अपने बता दिया है, ये पूरा एज कैटेगरी का डिटेल्स मैंने दे दिया है, ठीक है बच्चा। इसमें कौन से कौन से पोस्ट हैं, कौन से कैसे क्वालिफिकेशन चाहिए, तो यहाँ दिख रहा होगा सीनियर कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या क्या एक्सपीरियंस चाहिए, ये सारी चीज़ों के प्रति। बहुत ऐसे वैकेंसीज है जिसमें एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, तो प्लीज़ आप देख लेना। यहाँ पे टोटल डिटेल्स के साथ मैं दे दिया हूँ कि कैसे कौन सी स्टोर कीपर है, कारपेंटर है, पेंटर है, यहाँ पे हाउस कीपिंग है, मिस स्टाफ है, लॉन्ड्री मैन है, सभी के लिए कहीं ना कहीं आपको दे दिया हूँ। ये मिस स्टाफ, मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए है, सारी डिटेल्स मैं एक साथ देती जाऊँ, ठीक है। अब मैं बात करूंगा कि यहाँ पे भरना कैसे है या सिलेक्शंस कैसे होगा। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा सिलेक्शंस मोड। सिलेक्शंस मोड में सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट का मतलब होता है कि आपका सौ नंबर का क्वेश्चन होगा, पच्चीस पच्चीस सभी का रहेगा नंबर, इंग्लिश, जनरल अवेयरनेस और मैथमेटिक्स होगा, ठीक है बच्चा। तो <clears throat> इसमें चार सब्जेक्ट पच्चीस पच्चीस का सेक्शंस होगा। अब मैं बात करूंगा कि इसमें दोनों तरह का मेड पेपर होगा, हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में होंगे। आपका एग्जाम जब भी होगा आपका एक से दो महीने के अंदर एग्जाम आपका ले लेगा। अब मैं बात करूंगा भरना का भेजना कब है, तो लास्ट डेट के अंदर तीस दिन के अंदर अंदर भेज देना, ठीक है बच्चे। अब बात करेंगे कि भेजना कैसे है, तो भेजने का तरीका मैं बता देता हूं। सबसे पहली बात आपको दिख रहा होगा यहाँ पे फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म ये निकाल लेना है। एप्लीकेशन फॉर्म में आपका पोस्ट अप्लाइड, कौन सा पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, एम टी एस, मेस स्टाफ, ये सारी डिटेल्स। नेम ऑफ कैंडिडेट आपका जो नाम होगा, ठीक है, ब्लॉक लेटर में ही यूज करना है, फादर्स नेम लिखना है, और आपका कितना एज हो रहा है, कितना दिन कैसे आप जब से डाल रहे हैं जब से कितना एज और कितना मंथ हो गया है, दिन हो गया, यहाँ पासपोर्ट साइज फोटो डाल देना है। टोटल अपना परमानेंट एड्रेस, करस्पॉन्डेंस एड्रेस डाल देना है, टोटल कौन सा कास्ट में पढ़ रहे हैं, किस कास्ट साइड आपके पास है, और यहाँ पे टोटल डिटेल्स यहाँ पे भी अपना फोटो चिपका ही देना है, ठीक है बच्चे। तो ये ये सिर्फ ऑफिशियल यूज होगा, यहाँ पे भरना नहीं है आपको, ठीक है, यहाँ पे नहीं भरना, ये सिर्फ आप ऑफिस यूज करेगा, ठीक है बच्चे। आपको करना क्या होगा, ये सारी डिटेल्स भरने के बाद आपको भेजना क्या होगा, जैसे आपने पासपोर्ट ये आपने ले लिया, इन्वेलप ले लिया, ठीक है बच्चा। इन्वेलप में सबसे पहले इन्वेलप में क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर ये लिखना है। सबसे पहले जो ऊपरी हिस्सा है, ऊपरी हिस्सा में क्या लिखना है, application for the post of, जिस पोस्ट के लिए आप भर रहे हैं उस पोस्ट में और किस कैटेगरी से भर रहे हैं ये यहाँ पे भर देना है, ठीक है, सबसे ऊपरी हिस्सा में लिख देना है। इसके बाद क्या करना है बच्चा, जहाँ भी आपको भेजना है, आप जहाँ भी भेजना चाह रहे हैं, जैसे आप सपोज करिए कि हम दिल्ली भेज रहे हैं तो दिल्ली का ये एड्रेस हो गया, या तो हम भेज रहे हैं श्रीनगर तो ये एड्रेस हो गया। तो आपको क्या करना है यहाँ पे, यहाँ आपको क्या करना है आपको बच्चा कि एक सेकंड आपको मैं बता देता हूँ आपको क्या करना है। जैसे ये वाला मैंने बोला इन्वेलप में यहाँ सबसे पहले ये लिखना कि अप्लाइड फॉर कौन सा पोस्ट के लिए। इसके बाद यहाँ पे टू देके क्या करना है, ये टोटल एड्रेस लिख देना जहाँ पे आपको भेजना है, ठीक है। यहाँ पे फिर फ्रॉम आप अपना एड्रेस यहाँ पे लिख दीजिएगा, ठीक है बच्चा। यहाँ पे टू, यहाँ पे क्या करिएगा कि जो जिस एड्रेस पे आप सेंड कर रहे हो उसका करिएगा, इसका फोटो कॉपी निकाल के यहाँ चिपका दीजिएगा, जिससे आपको कोई तरह का लिखने और अगले वाला पर्सन को पढ़ने में प्रॉब्लम ना हो। और फ्रॉम जहाँ पे ऐसा आप भेज रहे हैं वहाँ से आप ये वाला लिख दीजिएगा। अब करना क्या होगा, तो आप जितना भी क्वालिफिकेशन दे रहे हैं, टेंथ का दे रहे हैं, ट्वेल्थ का दे रहे हैं या आईटीआई दे रहे हैं, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट दे रहे हैं, सभी का दे के सभी में सेल्फ अटेस्टेड करके अपना सिग्नेचर करके फोटो कॉपीज में और अपना यहाँ पे डेट लिख देना किस डेट को आप साइन किए हैं, ठीक है। इसके बाद दो पासपोर्ट साइज फोटो भी इसमें डाल देना इन्वेलप के अंतर्गत, इन्वेलप में डालेंगे। इसके बाद दस रुपये का आपका जो पोस्टल पोस्टल रुपीज़ होगा, ये दस रुपये का चार्ट आपको चाप ऊपर से चिपका देना है और आपको भेज देना है ऑर्डिनरी पोस्ट से, ठीक है बच्चा, ऑर्डिनरी पोस्ट से आपको भेज देना है। तो ये सारी चीज़ों के प्रति आपको मैंने बता दिया कैसे कैसे आपको भेजना है, कौन सी क्वालिफिकेशंस किसमें क्या चाहिए, सारी डिटेल्स आपको मैं दे दिया हूँ। यदि और भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप गूगल पे कर सकते हैं और लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप जाकर डाउनलोड करिए एप्लीकेशंस को और भेज दीजिए। तो I hope सारी डिटेल्स मैं आपको दिया हूँ। इसमें मेल फीमेल बहुत भर सकते हैं। और मैं भी एक बात करूँ कि जो भी बच्चे चाहते हैं कि इसमें अप्लाई करना, उन लोगों के लिए बहुत ही खुशखबरी है कि आपका इसका एग्जाम जो होगा वो बहुत ईजी पैटर्न का होता है। सबसे पहले एग्जाम्स होता है, इसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस एग्जाम के तहत ही मेरिट आपकी बनाई जाती है। इसका फिजिकल टेस्ट भी नॉर्मल होता है, ठीक है बच्चे। तो I hope सारी चीज़ें आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो Jai Hind, जय भारत।